हाय एवरीवन, स्वागत है आपका Rs creation study channel में। तो आज हम लोग जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं Meg05 का, जो कि ब्लॉक 8 से है, यूनिट थर्ड, जिसका टाइटल है साइको एनालिसिस sigmund freud. तो sigmund freud का आज हम जो वर्क डिस्कस करेंगे वो है द इंटरप्रिटेशन of Dreams. तो ये एक बुक है जो sigmund freud ने जो है लिखी थी ड्रीम्स के ऊपर, सपनों के ऊपर। तो इससे पहले मैं जो हूँ sigmund freud के ऊपर दो वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ इस यूनिट से, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप उन दो वीडियोस को जा कर के पहले देख लीजिए, उसके बाद ही आप इस वीडियो को देखिए, क्योंकि इनका जितना भी वर्क है, जितनी भी थ्योरीज है, वो आपस में जो है इंटरकनेक्ट करती है, एक दूसरे के साथ रिलेट करती है। तो ये जो इंटरप्रिटेशन of Dreams है, इसमें जो sigmund freud है उन्होंने बताया है कि हमें सपने कैसे आते हैं और ये जो सपने होते हैं इनका क्या मतलब है और ये जो सपने हैं ये हमारी रियल लाइफ से कैसे कनेक्ट होते हैं। तो ये जो बुक है द इंटरप्रिटेशन of Dreams, ये पब्लिश्ड हुई थी 4 नवंबर 1899 में और ये लिखी गई थी जर्मन लैंग्वेज में पहले ओरिजिनली, बाद में इसको जो है 1913 में जो है इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करवाया गया। तो ये जो the interpretation of Dreams book है, ये जो sigmund freud है उनका बहुत ही फेमस वर्क माना जाता है और एक मास्टरपीस माना जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो बुक है इसकी फर्स्ट एडिशन में सिर्फ 600 बुक्स छपी थी और इन 600 कॉपीज़ को बेचने में जो है 8 साल लग गए थे। 8 सालों तक ये 600 कॉपीज़ जो है पूरी तरह से नहीं बिकी थी। लेकिन इस बुक के पब्लिश होने के 10 सालों के बाद अचानक से इस बुक को जो है लोगों ने बहुत ज़्यादा खरीदना स्टार्ट कर दिया और ये बुक जो है बहुत ज़्यादा फेमस हो गई। बेसिकली ये बुक एक एनालिसिस है sigmund freud के अपने ड्रीम्स और उनके जो पेशेंट होते थे उनके ड्रीम्स का, क्योंकि sigmund freud एक साइको एनालिस्ट थे, इनको जो है फादर ऑफ साइको एनालिसिस भी कहा जाता है। इन्हीं ने जो है साइको एनालिसिस की स्थापना की थी और ये जो थे लोगों के, लोगों की जो दिमागी बीमारियां होती थी उनको ठीक करते थे। sigmund freud जो थे वो लोगों के ड्रीम्स को सुन करके उनकी जो बीमारियां और उनके जो डिप्रेशन होता था उसको ठीक करते थे। इसी दौरान sigmund freud ने ये बुक लिखी थी और कहते हैं कि इस बुक को लिखने से पहले sigmund freud ने कम से कम 1000 से भी ज़्यादा ड्रीम्स को जो है एनालाइज किया था, उनको डिकोड किया था और इसके बेसिस पर उन्होंने जो है sigmund freud ने जितनी भी बातें डिस्कवर की, जितनी भी बातें उन्होंने खोजी, उन सब बातों को उन्होंने जो है इस बुक में लिखा हुआ है। तो अब हम इस बुक की समरी स्टार्ट करते हैं। तो sigmund freud ने जो है अपनी इस बुक में कहा है कि जो ड्रीम होता है वो होता है fulfilment of suppressed feeling, desire और विश। मतलब जो ड्रीम है वो हमारी दबी हुई जो इच्छाएं होती है जो कि रियल लाइफ में पूरी नहीं हो पाती है किसी कारण से, हमारी डिज़ायर, वो कहीं ना कहीं हमारे अनकॉन्शियस माइंड में स्टोर हो जाती है और हमें पता भी नहीं चलता। ये मैंने आपको बताया है कि जो चीज़ें, जो इच्छाएं, जो फीलिंग्स जो है पूरी नहीं हो पाती हैं, वो हमारे अनकॉन्शियस माइंड में चली जाती है, हमें पता भी नहीं चलता है और वहाँ पर जाकर के स्टोर हो जाती है। तो जिस डिज़ायर को जो है इंसान पूरा नहीं कर पाता है या फिर कॉन्शियस माइंड पूरा नहीं कर पाता है, उसको जब हम सोए होते हैं, जब हमारा कॉन्शियस माइंड जो है वो जगा हुआ नहीं होता है, तो हमारा अनकॉन्शियस माइंड जो है हमें उस ड्रीम को दिखाता है, उस इच्छा को पूरी करने की कोशिश करता है हमें वो सपना दिखा करके। फॉर एग्जांपल, जैसे इंडिया में जो है बहुत सी लड़कियां जो है मिस इंडिया बनना चाहती है, लेकिन अगर कोई लड़की जो है मिस इंडिया नहीं बन पाती है या फिर वो सपना देख रही है मिस इंडिया बनने का, उसका ड्रीम है, तो उसको रात को सपने में जो है वही दिखाई देगा कि वो मिस इंडिया बन चुकी है और लोग उसके लिए तालियां बजा रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा फेमस हो चुकी है। तो हमारा जो ड्रीम है वो हमारी जो दबी हुई इच्छाएं होती है, जो पूरी नहीं हो पाती है, उनको सपने के माध्यम से पूरी करने की कोशिश करता है। लेकिन आपने ये भी नोटिस किया होगा कि अक्सर हमें ड्रीम्स में जो है अजीबो-गरीब चीज़ें भी दिखाई देती हैं, जो बहुत अजीब होती हैं, जिनको हम समझ नहीं पाते हैं। इसका कारण ये होता है कि जो हमारा अनकॉन्शियस माइंड होता है वो हमारी जो दबी हुई इच्छाएं होती है, रिप्रेस्ड फीलिंग्स होती हैं, उनका जो शेप है उसको ही बदल देता है। मतलब उसको जो है अलग तरीके से दिखाने की कोशिश करता है, अलग शक्लों में दिखाने की कोशिश करता है, भेस बदल देता है, ताकि हमारा जो कॉन्शियस माइंड है वो उन चीज़ों को पहचान ना सके, वो इन उन इच्छाओं को देख ना सके। तो जैसे ही हम सो करके उठते हैं सुबह फिर, तो हमारा जो कॉन्शियस माइंड है वो वापस कंट्रोल में आ जाता है, वो कंट्रोल ले लेता है। तो हमें ज़्यादातर ड्रीम्स जो होते हैं वो याद नहीं रहते हैं, और हमें अगर ड्रीम याद भी होता है तो बहुत कम चीज़ें हमें उस ड्रीम की याद होती है, कोई एक दो चीज़ें ही हमें याद रह पाती हैं, क्योंकि हमारा जो कॉन्शियस माइंड है वो जानबूझ करके उन ड्रीम्स को भुला देता है, वो उनको याद नहीं रखना चाहता है। यही कारण होता है कि हमें ड्रीम्स जो है याद नहीं रहते हैं। तो आगे Sigmund Freud कहते हैं कि जो ड्रीम्स होते हैं वो हमारा एक ज़रिया होता है अनकॉन्शियस माइंड तक पहुंचने का। ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया है कि जो कॉन्शियस माइंड होता है उसकी पहुंच जो है अनकॉन्शियस माइंड तक नहीं होती है, वो अनकॉन्शियस माइंड तक जो है पहुंच नहीं पाता है। तो जो तीन लेवल होते हैं माइंड के, जिसमें से कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस होता है, तो जो कॉन्शियस और सबकॉन्शियस होते हैं वो तो एक दूसरे के साथ लिंक्ड होते हैं, वो तो एक दूसरे के पास पहुंच सकते हैं, लेकिन जो हमारा अनकॉन्शियस माइंड होता है वो बहुत डीप होता है, वहाँ तक पहुंचना जो है कॉन्शियस माइंड के लिए पॉसिबल नहीं होता है।
तो इसीलिए sigmund freud ने कहा है कि ड्रीम एक ऐसा ज़रिया होता है जो कि हमारे अनकॉन्शियस माइंड तक पहुँच सकता है। और यहाँ पर जो है sigmund freud ने एक लाइन कही है जो कि बहुत ही फेमस है, the interpretation of dreams is the royal road to a knowledge of the unconscious activities of the mind. तो जो इंटरप्रिटेशन of Dreams होती है वो एक रॉयल रोड है जो कि हमको नॉलेज देता है हमारे अनकॉन्शियस माइंड की एक्टिविटीज़ का। तो ये जो है sigmund freud के वर्ड्स हैं। तो आगे sigmund freud बताते हैं सोर्स ऑफ ड्रीम कंटेंट, मतलब जो हमारे सपने होते हैं उनमें जो हमें चीज़ें दिखाई देती हैं उनका माध्यम क्या होता है, उनका सोर्स क्या होता है। तो sigmund freud यहाँ पर कहते हैं कि जो एवरी ड्रीम होता है, जो हर एक सपना होता है, उसका कनेक्शन होता है with past experiences and memories. मतलब जो हमारा पास्ट होता है, जो पास्ट की यादें होती है, जैसे हमारा चाइल्डहुड होता है या फिर हमारे लाइफ के जो एक्सपीरियंस होते हैं, वो जितनी भी यादें होती है और जितना भी मटेरियल होता है, कंटेंट होता है, उसको ड्रीम यूज़ करता है कहीं ना कहीं। The dream content can be selected from any part of the dreamer's life. मतलब जो सपना देख रहा है व्यक्ति उसकी पूरी लाइफ में से कोई भी मटेरियल जो है ड्रीम यूज़ कर सकता है। तो यहाँ पर जो है जो sigmund freud है उन्होंने जो है तीन सोर्सेज बताए हैं जो ड्रीम्स के कंटेंट के हो सकते हैं। तो जो पहला सोर्स है वो है सिग्निफिकेंट एक्सपीरियंस। सिग्निफिकेंट एक्सपीरियंस मतलब जो गहरा प्रभाव वाले इमोशन होते हैं, जो जिन चीज़ों ने हमारी लाइफ के ऊपर बहुत ही गहरा प्रभाव डाला होता है, वो चीज़ें, वो मेमोरीज़। तो जैसे कि अगर मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे आप जो है आज आपके बॉस ने आपको बहुत ज़्यादा डांटा है क्योंकि आपने कोई वर्क जो है कंप्लीट नहीं किया है, तो आप जो है रात को जो आपको सपना आएगा वो ऐसा आएगा कि आपको जो है आप अपने बॉस का जो है खून करके भाग चुके हैं और आपके पीछे जो है पुलिस पड़ी हुई है। तो अब आपको जो जो मेमोरीज़ दिखाई देंगी, जो चीज़ें दिखाई देंगी, जैसे चाकू आपने हाथ में लिया हुआ होगा, तो चाकू आप डेली लाइफ में देखते हैं तो वो आपकी डेली लाइफ से ली गई मेमोरी है। तो जो बॉस है उसको भी आप रोज़ देखते हैं, तो आपकी बॉस की जो शक्ल आपको दिखाई देगी उसको आप रोज़ देखते हैं, तो बॉस को भी आप डेली लाइफ में देखते हैं। तो ऐसे जो इंसिडेंट होते हैं, जो मतलब कंटेंट होता है वो रियल लाइफ से लिया हुआ होता है, लेकिन जो स्टोरी होती है वो काल्पनिक होती है ड्रीम्स की। तो ये हमें सिगम-, जो sigmund freud है उन्होंने बताया। तो जो नेक्स्ट है, जो इंसिडेंट है, वन और मोर रिसेंट और सिग्निफिकेंट एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं। तो जो इंसिडेंट होते हैं वो ज़रूरी नहीं है एक ही जगह के इंसिडेंट यूज़ करेंगे, वो मिक्स इंसिडेंट भी हो सकते हैं जिन्होंने आपको जो आपके साथ जो है आपकी लाइफ के ऊपर बहुत ही गहरा प्रभाव छोड़ा है, वो मिक्स्ड एक्सपीरियंस हो सकते हैं। और थर्ड है स्ट्रॉन्ग डिज़ायर, मतलब आपकी जो कुछ अचीव करने की स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है। तो जैसे कि आप जो है कोई आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हैं तो आपको जो है वैसे ही ड्रीम्स आएंगे कि आप जो है ऑफिसर बन चुके हैं और लोग आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहे हैं। तो ये जितनी भी ड्रीम्स हमारे होते हैं, इनका जो कंटेंट होता है, जो इनमें चीज़ें यूज़ होती है, वो रियल लाइफ की चीज़ें होती हैं, लेकिन जो इनकी स्टोरीज़ होती है वो काल्पनिक होती है। ये हमें Sigmund Freud ने बताया। तो जो अच्छे ड्रीम्स होते हैं वो हमें जो है, जो हमारी अनफुलफिल्ड डिज़ायर होती हैं, जो हमारी अच्छी अच्छी इच्छाएं होती है, उनके कारण आते हैं। लेकिन जो हमारे बुरे ड्रीम्स होते हैं, बैड ड्रीम्स होते हैं, वो जो रिप्रेस्ड फियर्स होता है, जो दबा हुआ डर होता है, उसके कारण आते हैं। जिस डर को और जिन इच्छाओं को जो है हमारे कॉन्शियस माइंड ने जो है निकाल निकाल दिया होता है, वहाँ से, वहाँ की मेमोरी से उनको जो है साफ़ कर दिया होता है, लेकिन वो जो फियर और डिज़ायर होते हैं वो कॉन्शियस माइंड से निकल कर के जो है अनकॉन्शियस माइंड में चले जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है, वहाँ पर जा कर के स्टोर हो जाते हैं। तो इसी कारण से हमें जो है बैड ड्रीम्स और गुड ड्रीम्स आते हैं। लेकिन जो ड्रीम्स होते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि जो बैड ड्रीम्स होते हैं वो इंसान को तब भी आते हैं अगर उसके साथ जो है बचपन में कोई ट्रॉमा हो, उसको बचपन का कोई ट्रॉमा हो, बचपन में उसको बहुत ज़्यादा डर किसी चीज़ से लगता हो या फिर उसके साथ कुछ गलत हुआ हो, तो वो जो है इंसान की जो मानसिक संतुलन होता है उसको भी कभी-कभी लाइफ में बिगाड़ देते हैं। तो जितने भी साइकेट्रिस्ट होते हैं उनको जो है हमारे चाइल्डहुड की मेमोरीज़ को वो जो है हमसे पूछते हैं अगर ऐसा कुछ हमारे साथ हुआ होता है। तो ये जो ड्रीम्स होते हैं ये भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं इंसान की जो है दिमागी हालत को ठीक करने के लिए। यही कारण था कि Sigmund Freud ने जो है इन ड्रीम्स की तरफ जो है इतना ज़्यादा ध्यान दिया और एक पूरी बुक लिख डाली ड्रीम्स के ऊपर, द इंटरप्रिटेशन of Dreams. और उन्होंने जो है इस बुक में अपने बहुत सारे पेशेंट के जो है एग्जाम्पल भी दिए हुए हैं कि उन उनके ड्रीम से उन्होंने क्या डिकोड किया, उनके ड्रीम से वो क्या समझे, बाद में उनको डिकोड करते थे। तो ये था इनका work, the interpretation of dreams. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.